हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल एससी प्रपेशन दोस्तो आज से हम पर्सेंटेज स्टार्ट करने वाले हैं पर्सेंटेज चैप्टर एक्जाम से बहुत ही इंपॉर्टेंट है एक्जाम में तीन से चार कोशन पूछ लिए जाते हैं स्टार्ट करते ह होता है तब हम हंड्रेट से डिवाइट करते हैं एक्जामपल ले लेते हैं 50% मुझे 50% को फ्रैक्शन में कनवर्ट करना है तो मैं इसे हंड्रेट से डिवाइट करूँगा अब मैं इसे काटूँगा 52 जा 100 तो मेरा फ्रैक्शन आया 1 by 2 ऐसी ही अगर मुझे फ्रैक्शन से percent में convert करना हो fraction to percent तब हम इसे 100 से multiply करेंगे यह example ले दें 1 by 2 को अगर मुझे percent में convert करना होगा तो मैं इसे 100 से multiply करूँगा 50 percent तो ध्यान रिखेगा जब भी हमें percent से fraction में convert करना होगा हम 100 से divide करेंगे अगर हमें fraction से percent में convert करना होगा हम 100 से multiply करेंगे यहां मैं कुछ fractions के percent लिक रहा हूँ आप इसे याद कर लिजेगा 1 by 3 का होता है 33 is to 1 by 3 percent 1 by 4 का होता है 25 percent 1 by 5 20 percent 1 by 6 16 is to 2 by 3 percent 1 by 7 14 is to 2 by 7 1 by 8 12 is to 1 by 2 percent 1 by 9 11 is to 1 by 9 percent 1 by 10 10 percent 1 by 11 9 is to 1 by 11 1 by 12 8 is to 1 by 8 is to 1 by 3 percent अब आप सोच रहेंगे कि इन्हे याद कैसी किया जाए जब आप कोशन करना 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 करेंगे इनका करेंगे इनका यूस करेंगे अपने आप आप आपको याद हो जाएंगे आप जैसे ही प्रैक्टिस करेंगे इन सब की यह अपने आप आपको याद हो जाएंगे 1 by 13 7 is to 9 by 13 percent 1 by 14 6 is to sorry 7 is to 1 by 7 percent 1 by 15 6 is to 2 by 3 1 by 16 6 is to 1 by 4 percent 1 by 20 5 percent 1 by 25 4 percent यहापे कुछ मैं important percent लिख रहा हूँ 4 by 7 57 is to 1 by 7 percent 5 by 7 71 is to 3 by 7 percent 3 by 8 37 is to 1 by 2 percent 5 by 8 62 is to 1 by 2 percent आप इन सब को याद कर लिजेगा याद करने का कहीं आप प्रैक्टिस करें हैं कोशन करने की यह आपने आप आपको उनमें यूज होंगे यह और आपको यह याद हो जाएंगे तो स्टार्ट करते हैं आप कोशन से कोशन नमबर 1 When 62 is to 1 by 2 percent of a number is added to itself result becomes 143 Find the original number कोशन में कह रहा है कि अगर किसी number का 62 is to 1 by 2 percent नकाले और उसे उसी number में add कर दिया जाए तो answer जो आता है वो आता है 143 तो आपको बताना है original number आपको बताना है देखिए जो यह percent दिया हुआ है आप इसको देखिए इसका fraction में convert करिए सबसे पहले तो आप 62 is to 1 by 2 percent का भी मैंने बताया था 5 by 8 अब देखिए इसमें यह होता है कि अगर 8 जो number है हम इसे माल लेते हैं कि जो हमारा original number है वो है हमारा 8 अगर हम 8 का 62 is to 1 by 2 percent नकाले तो उसका answer आएगा 5 यानि कि अगर यह हमारा original number होगा और इसका हम 62 is to 1 by 2 percent नकाले तो हमारा result जो आएगा 5 तो हम क्या करते हैं उसने बोला है कि 62 is to 1 by 2 percent नकाले और उसे add करेंगे तो 143 आएगा हम करते हैं original number हमने माना 8 62 is to 1 by 2 percent of 8 क्या है 5 एट में 5 प्लस करेंगे तो 13 जबकि उसने काये कि answer आएड करके 143 इट मेंस 13 यूनिट की value है 143 तो 1 यूनिट की value 143 अपान में 13 इसको डिवाइट करेंगे हमारा answer आएगा 11 अब 1 यूनिट की value है 11 और हमने original number हमने क्या माना था 8 तो 1 यूनिट की value 11 तो 8 यूनिट की value हो जाएगी 8 into 11 तो हमारा original number आ जाएगा 8 multiply by 11 यानि की 88 यह हमारा answer हो जाएगा next question ऐसा ही एक देख लेते हैं if 57 is to 1 by 7% of a number is subtracted from itself result becomes 15 find the original number question में कह रहा है कि अगर किसी number का 57 is to 1 by 7% निका ले और उस result को original number में से subtract कर दें तो हमारा जो answer आएगा वो आएगा 15 तो अब हमें original number बताना है सबसे पहले तो 57 is to 1 by 7% का fraction में लिखेंगे 57 is to 1 by 7% का fraction होता है 4 by 7 हमाल लेते हैं हमारा original number जो है वो है 7 unit अब 7 unit का 57 is to 1 by 7% होता है 4 अब इसको बोला है subtract करने के लिए का है हमें 7 minus 4 3 unit जबकि हमें quotient में given है कि subtract करने के बाद जो result आ रहा है वो है 15 it means 3 unit की value हमें दे रही है 15 तो 1 unit की value हो जाएगी 15 by 3 यानि की 5 अब 1 unit की value 5 है तो 7 unit की value कितने हो जाएगी 75 जा 35 तो मारा original कोशन में कह रहा है कि अगर किसी number का 325 परसेंट निका लें और उस result को उसी number में add कर दें तो answer आता है 850 अब हमें original number निकालना है सबसे पहले क्या करेंगे वही परसेंट को fraction में convert करेंगे 325 परसेंट को fraction में convert करना है देखिए एक तरीका तो यह है कि हम 325 को 100 से divide करें fraction में convert करने के लिए या दूसरा तरीका हम इसमें time लग जाएगा थोड़ा दूसरा तरीका है आप 325 को break कर देजिए 325 को हम लिख सकते है 300 plus 25 अब 300 को fraction में करेंगे तो 300 का fraction होता है 325 परसेंट का fraction में करेंगे तो 25 परसेंट का fraction होता है 1 by 4 अब इसको add करेंगे 3 4s are 12 plus 1 13 by 4 इसका मतलब 325 परसेंट का fraction क्या हुआ 13 by 4 यह आपका अब 40 से fraction में आ गया अब कोश्यन में उसने क्या कहा था कि अगर ऑडिजिल नंबर का 325 परसेंट निकालें और 13 में add करें ठीक है यह करना है और हमने माल लिया हमारा ऑरिजिनल नंबर है 4 4 unit ठीक है अब 4 unit हमारा original number है ठीक है अब 4 का 325% कितना होता है 13 तो 4 को अब उसने कहा है हमें add करने के लिए तो 13 को 4 से add करेंगे 13 और 4 कितना होता है 17 जबकि कोशन में कहा है कि add करने पर जो result आ रहा है वह है 850 it means 17 unit की value है 850 तो 1 unit की value 850 upon 17 इसे काटेंगे 17 5 जा 85 वन यूनिट की value है 15 और हमने माना था original number 4 unit तो हमारा original number हो जाएगा 4 multiply by 50 answer आगया 200 अगयो next question पर आते हैं if 416 is to 2 by 6% तो यहां पर 3 होगा if 416 is to 2 by 3% of a number is added to itself result becomes 15,500 find the original number वही सबसे पहले percent को हम convert करेंगे fraction में इसे भी हम break कर लेंगे 416 है हम 400 plus 16 is to 2 by 3% लिख सकते हैं इसे ठीक है 400 को fraction में करेंगे तो 4 16 is to 2 by 3 का fraction होता है 1 by 6 64 24 plus 1 25 by 6 अब उसने कहा है इसको add करना है हमें 6 का इतना percent कितना होगा 25 add करने को बला है 25 plus 6 31 unit जबकि कोशन में हमें गिवन है कि add करने के बाहर जो result आ रहा है वह है 15,500 31 unit की value है 15,500 तो 1 unit की value 1 unit की value से divide करेंगे answer आएगा 500 1 unit की value है 500 और original number हमने माना था 6 तो हमारा original number हो जाएगा 6 into 500 नानि 3000 यह हमारा answer हो गया एक्जाम में आपको क्या करना है आपको इतना सब लिखने की ज़रूरत नहीं है एक्जाम में आपको सिर्फ कोशन का percent देखना है उसको fraction में convert करना है सिधा add करना है जितना उसका equal दे रखा है उसके equal रखना डिवाइट करके original number से multiply कर देना है आप इसकी practice करेंगे आपको जल्दी यल्दी हो जाएगा आपका next question पर आते हैं उसका percent कितना percent उससा answer में change आया देखिए सबसे पहले क्या किजिए जिस number से multiply करना है आपको वो number लिखे ठीक है and जिस number से उसने multiply कर दिया गलती से वो लिख लीजिए ठीक है अब इसका क्या के लिए short trick है यह मेरी अपनी बनाई होई trick है बहुत से teachers ने बताया हुआ है कि LCM लेना है लेकिन अब हमें exam में time बचाना है अपना तो मैंने एक short trick develop किया जिस number से multiply करना था वो लिख लीजिए आप पहले जिस number से उसने गलती से multiply कर दिया उसको लिख लीजिए ठीक है अब इसका cross multiply करिए 64 जा 24 55 जा 25 अब देखे 64 जा 24 जो आया यह वो number है जिससे उसे मलब अगर वो सही number से multiply करता तो answer आता उसका 24 लेकिन उसने गलत number से multiply कर रहा है तो उसका answer आया 25 अब कितना percent change आया वो निकालेंगे 24 पे change आया है इसलिए 24 को नीचे लिखेंगे ठीक है और कितना change आया है 24 से 25 हो गया answer 1 का change आया है तो 1 by 24 अब यह आया fraction में हमसे पूछा गया है percent में हम इसको percent में change करने एक लिए 100 से multiply करेंगे अब इसको हम काटेंगे 12, 50, 25, 6, 25 by 6 25 by 6 को mix fraction में अगर हम लिखेंगे इसको हम लिख सकते है 4 is to 1 by 6 percent यह हमारा answer हो गया 4 is to 1 by 6 आये next question इसी जैसे देख लेते हैं कर if a boy is asked to multiply a number by 5 by 6 but he multiply it by 6 by 5 find the percent change in answer किसी बच्चे को कहा गया कि किसी number को 5 by 6 से multiply करना है but उसने गलती से 6 by 5 से multiply कर गया अब हमें बताना है कि उसके answer में कितना percent change आया तो वही देखें किसे multiply करना था 5 by 6 गलती से किसे multiply कर दिया 6 by 5 से cross multiply किजिए 5 5 जा 25 6 6 जा 36 ठीक है जो उसका result आना था correct answer आना था 6 11 का change आ गया ठीक है अब कितना percent किस पे change आया है 25 पे change आया है कितना change आया है 11 जाया है अब यह आ गया fraction अब आपको इसको convert करना है percent में तो आपको हंड्रेट से multiply करना पड़ेगा 25 25 पोर्जा 100 जनी 44 परसेंट का उसके answer में change आया था आज के लिए इस वीडियो में इतना है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप प्लीज इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के पाद शेयर कीजिए अगर आपने अभी तक मेरा यह चैनल SSC profession subscribe नहीं किया है तो so I request आप इसे subscribe कर लिजिए मैं इसका next part आपके लिए जल्दी लेके आऊंगा तब तक के लिए thank you